Hello everyone, so current में जितने भी फेस्टिवल्स और फेयर्स रहे हैं उनके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम Current Affairs के साथ कुछ Static GK के एमसीक्यू भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ना लिस्ट देख लेते हैं ताकि बाद में जब आप एमसीक्यूज देखेंगे तो आप उनको अटेम्प्ट कर सकें, है ना। तो फिर पता चलेगा कि कितने ध्यान से आपने ये लिस्ट को पढ़ा है। तो सबसे पहले देखें ओडिशा। ओडिशा में कुछ फेस्टिवल्स और फेयर्स जो सेलिब्रेट किए जाते हैं वो है रथ यात्रा, राजपर्व, नुआ खा नुआखाई, कोणार्क फेस्टिवल और नाब कालेबरा। उसके बाद है तमिलनाडु, जहाँ पर पोंगल, थाईपुसम, नृत्यांजलि, त्यागराजा और पुथांडू, ये सेलिब ये जो है फेस्टिवल्स और फेयर तमिलनाडु में सेलिब्रेट किए जाते हैं। फिर बात करते हैं वेस्ट बंगाल की, यहाँ पर गंगा सागर मेला ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पौष मेला और दुर्गा पूजा। दुर्गा पूजा इनटेंजिबल हेरिटेज में शामिल है जो बहुत रिसेंटली ही शामिल की गई है। फिर नेक्स्ट है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में कुछ फेस्टिवल्स और फेयर हैं जैसे कि हरेली है, पोला फेस्टिवल है और बस्तर दशहरा है। मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर भगोरिया, लोकरंग, तेजाजी और Khajuraho festival, Khajuraho festival important है। फिर नेक्स्ट आ जाते हैं नागालैंड पर, तो यहाँ पर Sokum Samai hornbill festival very important, Moatsu जो कि आओ पीपल के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। फिर है सेक्रेनी और मुंगमुंग, ये फेस्टिवल्स जो है नागालैंड के हैं। महाराष्ट्र की बात करते हैं, मरबत फेस्टिवल, पोला फेस्टिवल, गणेश उत्सव, गुड़ी पड़वा और किरण उत्सव, ये सारे महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। गोवा में कुछ फेस्टिवल्स हैं, कार्निवल है, साओ जोआओ, उसके बाद शिगमो फेस्टिवल इंपॉर्टेंट है, मांडो फेस्टिवल ये भी गोवा का है। और मांडो और मांडू ये दो फेस्टिवल हैं। मांडू जो है एमपी से बिलोंग करता है, मांडो गोवा से। केरला की बात कर लेते हैं, यहाँ पर है सूर्या फेस्टिवल, ओनम, विशु और पुरम। गुजरात में कुछ फेस्टिवल्स और फेयर्स ये हैं तारनेतार फेयर, वौथा फेयर, उसके बाद माधवपुर मेला और काइट फेस्टिवल। नेक्स्ट आते हैं स्लाइड पर, आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं जैसे कि उगाड़ी है, अटला टाडे, ब्रह्मोत्सवम, फ्लेमिंगो और त्यागराजा आराधना। कर्नाटका की बात कर लेते हैं तो उगाड़ी जो है आंध्र में भी है, कर्नाटका में भी है और तेलंगाना में भी है। आंध्र और तेलंगाना में तो होगी क्योंकि दोनों एक ही स्टेट थे पहले, अभी सेपरेट हो गए हैं। फिर कर्नाटका की बात कर रहे थे, उगाड़ी के बाद है कंबाला। कंबाला हमने पहले भी एक आ, देख चुके हैं, एक बफेलो रेस है जो कि यहाँ पर ऑर्गेनाइज की जाती है। कर करगा फेस्टिवल, कावेरी संक्रमण, उसके बाद नेक्स्ट है महामस्तक महामस्तकाभिषेक, ये भी जो है कर्नाटका का ही एक फेस्टिवल है। फिर है तेलंगाना, तेलंगाना में उगाड़ी है, तीज है जिसे बंजारा ट्राइब के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है, बोनालू फेस्टिवल है, मेदाराम जात्रा ट्राइबल फेस्टिवल है और बथुकम्मा है। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, मेदाराम जात्रा और बथुकम्मा कहाँ से हैं? तेलंगाना से। नेक्स्ट आ जाते हैं अरुणाचल प्रदेश पर। यहाँ पर लोसर फेस्टिवल मनाया जाता है मोपना ट्राइब के द्वारा। मोपीन टेस्ट जो फेस्टिवल है ये गालो ट्राइब के द्वारा। द्री फेस्टिवल मनाया जाता है, बुरी बूट ये निशी ट्राइब के द्वारा मनाया जाता है, बुरी बूट, ठीक है। सोलंग फेस्टिवल है, म्योको है और तोरग्या है। लद्दाख की बात करते हैं, लोसर लद्दाख और अरुणाचल दोनों ही जगह सेलिब्रेट किया जाता है। अरुणाचल में ये मोपना ट्राइब के द्वारा किया जाता है। लद्दाख में बात करें लोसर जो है न्यू ईयर फेस्टिवल है। हेमिश फेस्टिवल और दोशमोचे और नरोपा ये सारे हैं लद्दाख के। असम की बात करें, अम्बुबाची मेला बहुत इंपॉर्टेंट है, कामाख्या टेम्पल में इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है। बिहू फेस्टिवल असम का है, बैशागु, उसके बाद मे दम मे फी ये भी यहाँ का है, और अली आई लिगांग ये मिसिंग ट्राइब के द्वारा ये वाला फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। बिहार की बात कर लेते हैं तो तीज है, छठ पूजा वर्ल्ड फेमस यहाँ का फेस्टिवल है, बिहुला और सोहराई फेस्टिवल। झारखंड में है सरहुल, ये फेस्टिवल ऑफ फ्लावर्स होता है। कर्मा फेस्टिवल, भगता परब और जावा और सोहराई, ये कुछ फेस्टिवल्स हैं जो झारखंड से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं पंजाब पर। पंजाब में है तीयन, मानसून में ये फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं। लोहड़ी अभी जो गया है बिल्कुल फायर वर्शिप। बैसाखी यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है, मघी मेला, बंदी चोर दिवस और गुरु पर्व, ये सारे यहाँ पर पंजाब में सेलिब्रेट किए जाते हैं। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो Suhi fair, Nalwari cattle fair, Phulej और गोची फेस्टिवल हिमाचल प्रदेश के हैं। हरियाणा की बात कर लेते हैं, बैसाखी, गुग्गा नवमी और सूरज कुंड मेला। राजस्थान में सेलिब्रेट किए जाते हैं गणगौर, तीज, बूंदी, पुष्कर मेला और उर्स। उत्तर प्रदेश के हैं रामनवमी, गंगा महोत्सव, नवरात्रि, कांस मेला, श्रवण और रामलीला। जम्मू कश्मीर की बात करें तो छड़ी, बहु मेला, दोषमोचे, हेरत या फिर हेरात फेस्टिवल और ट्यूलिप फेस्टिवल। इसमें हेरात फेस्टिवल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर का है। मेघालय की बात करते हैं तो वांगला है, बेहदिन खलाम है, नोंग क्रेम फेस्टिवल है, ये मेघालय के हैं। अगला है मणिपुर, यहाँ पर संगाई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है, चेरो चेराओबा ये मणिपुरी न्यू ईयर होता है। फिर है याओसांग और लाई हरो हराओबा। सिक्किम की बात कर लेते हैं, पांग लापसोल, उसके बाद है सकेवा या फिर भूमि पूजा, फिर है सागा दवा और लसुंग, ये सारे फेस्टिवल सिक्किम के हैं। अब बात करते हैं त्रिपुरा की, तो यहाँ पर जो फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं वो है खर्ची पूजा, गरिया पूजा और त्रिपुरेश्वरी टेम्पल फेस्टिवल।
नेक्स्ट अब यही बचे हैं, उत्तराखंड है, यहाँ पर फूलदेई, हरेला फेस्टिवल और कुंभ फेयर, हरिद्वार में कुंभ मेला जो है ये सभी सेलिब्रेट होते हैं। मिजोरम की बात कर लेते हैं, चापचार कूट, पॉल पॉल कूट और पॉल कूट जो है स्ट्रॉ फेस्टिवल होता है। अंडमान निकोबार में असुआरी फेस्टिवल, ओसुआरी फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। ये मेनली एक पिग फेस्टिवल है। अभी आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस पर। पहला प्रश्न है रथ यात्रा एट पुरी, ये सेलिब्रेट की जाती है in the honour of, answer होगा लॉर्ड जगन्नाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है Papeti is the festival of, Papeti जो फेस्टिवल है वो पारसीज का है, ठीक है। Thaipusam festival is celebrated by which of the following communities? Thaipusam festival celebrate किया जाता है तमिल कम्युनिटी के द्वारा। Bhagoria festival is celebrated in which state? Bhagoria Mahotsav ये मध्य प्रदेश में मनाया जाता है और सिर्फ मध्य प्रदेश में नहीं, महाराष्ट्र से भी ये वाला फेस्टिवल बिलोंग करता है। Sokum Samai festival celebrated in which state? Sokum Samai festival celebrate किया जाता है नागालैंड में। नेक्स्ट है मरबत फेस्टिवल, ये सेलिब्रेट किया जाता है किस सिटी में? मरबत फेस्टिवल जो है मेनली नागपुर का फेस्टिवल है। During Sao Joao festival people present dash to each other, एक दूसरे को प्रेजेंट क्या देते हैं, भेंट में क्या देते हैं? तो आंसर बियर नहीं है, फ्रूट्स है। फ्रूट्स एक दूसरे को भेंट में दी जाती है साओ जोआओ फेस्टिवल में। Khichdi, Uttarayan and Lohri are different names of the festival. कौन से नाम का डिफरेंट, कौन से फेस्टिवल का डिफरेंट नाम है? और अभी आपने मनाया भी था चौदह, तो ये जो है मकर संक्रांति, मकर संक्रांति का ये अलग अलग नाम है, खिचड़ी, उत्तरायण और लोहड़ी। साओ जोआओ फेस्टिवल ये कहाँ से बिलोंग करता है? गोवा से, जिसमें एक दूसरे को फ्रूट्स दिए जाते हैं। और मकर संक्रांति हर साल चौदह या फिर पंद्रह जनवरी को सेलिब्रेट की जाती है। Surya festival is associated to which of the following cities? Surya festival जो है ये तिरुवनंतपुरम से एसोसिएट है और कहाँ पर है? केरला में है। In which state is Tarnetar fair celebrated in annually? Tarnetar festival जो है गुजरात में हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। Bumchu festival is celebrated in which state? Bumchu festival ये कहाँ का है? सिक्किम का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in which festival bullocks and other cattles used for agriculture worshipped? इसमें जो मवेशी होते हैं या फिर जो बैल होते हैं उनकी पूजा की जाती है। कौन सा फेस्टिवल है ये? तो ये है पोला फेस्टिवल। कहाँ का है? महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ का। Onam festival is celebrated in which state? ये जो है केरला का है ओनम। और यहाँ देख लेते हैं दस दिन का एनुअल हार्वेस्ट फेस्टिवल है, वाइडली ये केरला में सेलिब्रेट किया जाता है by Malayali community. Hindu harvest festival Pongal has been in which has begin in which state? जो पोंगल उत्सव है ये तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है। पोंगल एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है, कहाँ? तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है। इसके अलावा जल्लीकट्टू जो है एक स्पोर्ट है जो कि ये पोंगल का फेस्टिवल के दौरान ही सेलिब्रेट किया जाता है। जल्लीकट्टू में क्या होता है, बुल फाइट होती है विद पीपल। और ये फोर डे लॉन्ग फेस्टिवल होता है पोंगल। पहले दिन भोगी पोंगल बोलते हैं, दूसरे दिन को सूर्य पोंगल बोलते हैं, तीसरे दिन को मट्टू पोंगल बोलते हैं और चौथे दिन को कानुम पोंगल के नाम से जाना जाता है। कटी Kati Bihu festival in Assam is celebrated by lighting a lamp in front of a dash tree और प्लांट। कौन से पेड़ के सामने या फिर कौन से प्लांट के सामने एक दिया जलाकर ये फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये है हमारा तुलसी का पौधा, जिसकी भारत में देखें तो बहुत मान्यता है, धार्मिक रूप से भी और मेडिसिनल प्लांट भी ये है। तो तीन टाइप का बिहू फेस्टिवल होता है असम में, बोहाग बिहू या फिर रोंगाली बिहू, ये स्प्रिंग फेस्टिवल होता है। फिर उसके बाद है कोंगाली या काटी बिहू, ये एनिमिस्टिक फेस्टिवल होता है। और भोगाली या फिर माघ बिहू, ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है। तीनों को अलग अलग मंथ में सेलिब्रेट किया जाता है। अब ये Current Affairs के कुछ देख लेते हैं, फेस्टिवल्स एंड फेयर्स। तो twenty third Hornbill Festival 2022 has been celebrated in which state? Hornbill Festival जो ट्वेंटी थर्ड एडिशन है इसका 2022 में सेलिब्रेट किया गया कहाँ? तो हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है हमने पीछे भी देखा था, नागालैंड का फेस्टिवल है, एनुअल फेस्टिवल है और एक से दस दिसंबर के बीच में इसको सेलिब्रेट किया गया। Wangala festival has been celebrated in which state? Wangala festival जो है मेघालय का है और इसे फेस्टिवल ऑफ हंड्रेड ड्रम्स के नाम से भी जाना जाता है। गारो ट्राइब्स के द्वारा मेनली ये सेलिब्रेट किया जाता है। Tokhu Emong harvest festival is celebrated in which state? Tokhu Emong harvest festival ये नागालैंड का है और नागा एथनिक ग्रुप है एक, लोथा नागाज, इनके द्वारा ये सेलिब्रेट करते हैं। ये मेनली हार्वेस्ट फेस्टिवल है। International Lusophone festival held in which state? Lusophone festival जो है गोवा में सेलिब्रेट किया गया। Losar new year festival has been celebrated in which state और यूटी? लोसर जो है ये लद्दाख का एक फेस्टिवल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty first Indian India international trade fair begin in which city? तो ट्रेड फेयर जो है 2022 में फोर्टी फर्स्ट एडिशन था और नई दिल्ली में इसको आ, किया गया, ठीक है, इनॉग्रेट किया गया by commerce and industry minister जो कि हैं पीयूष गोयल। प्रगति मैदान में ये दिल्ली में आ, हुआ था। इसकी थीम थी vocal for local, local to global. Which city will host India's biggest shopping festival in 2023? तो ये भी है दिल्ली। यहाँ देख लेते हैं कुछ और वन लाइनर्स में। तो इंडिया का फर्स्ट लेवेंडर फ्लावर प्लांट होता है लेवेंडर, ये फेस्टिवल कहाँ पर शुरू हुआ? भद्रवाह जम्मू कश्मीर में। Fourth edition of Shirui lily festival ये मणिपुर में हुआ। फिर नेक्स्ट है ज्योतिर Gamia festival launched by culture minister G Kishan Reddy in New Delhi. अगले देखते हैं शुमंग लीला फेस्टिवल, ये मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। नुआखाई फेस्टिवल, ये एक एग्रीकल्चर फेस्टिवल है जिसे वेस्टर्न उड़ीसा में सेलिब्रेट किया गया। शिक्षक पर्व 2022 ये एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा इनॉग्रेट किया गया। नागा मिर्चा फेस्टिवल ये कोहिमा नागालैंड में आ, हुआ। उसके बाद है बथुकम्मा, ये फ्लावर फेस्टिवल है जिसे तेलंगाना में सेलिब्रेट किया गया। अगला देखते हैं हरियाली महोत्सव या फिर the tree festival, Talkatora stadium New Delhi में इसे सेलिब्रेट किया गया, organised by ministry of environment forest and climate change. Ambubachi Mela हमने पहले देखा था, कामाख्या टेम्पल असम में सेलिब्रेट किया जाता है। खर्ची फेस्टिवल ये हिंदू फेस्टिवल है जो कि त्रिपुरा में सेलिब्रेट करते हैं। Twentieth folk fair national tribal और folk song and dance festival ये पूरी उड़ीसा में सेलिब्रेट किया गया, इनॉग्रेट किया गया। इसके साथ में थर्टींथ कृषि फेयर भी यहीं पर इनॉग्रेट किया गया। उन्मेष इंटरनेशनल लिटरेरी फेस्टिवल ये हिमाचल प्रदेश में हुआ। साओ जोआओ फेस्टिवल ये गोवा में सेलिब्रेट किया गया। Mango festival to boost export of mangoes APEDA के द्वारा बहरीन में ही ऑर्गेनाइज किया गया। अपीडा क्या है? Agricultural and processed food products export development authority. तो मैंगो फेस्टिवल देश में नहीं, देश के बाहर बहरीन में अपीडा के द्वारा ऑर्गेनाइज हुआ। नेक्स्ट है स्फूर्ति मेला, कहाँ? दिल्ली हाट में, organise by Khadi and village industry commission. Bird festival Jammu Kashmir में, जम्मू कश्मीर के पहलगांव में इसको इनाग्रेट किया गया। Fifth edition of Megha kayak festival ये मेघालय में हुआ, मेघा से मेघालय आप याद रख सकते हैं। कुचिपुड़ी डांस फेस्टिवल आंध्र प्रदेश में हुआ, विजयवाड़ा में। नेक्स्ट देखते हैं first Asian Indian startup festival ये इनॉग्रेट किया गया इंडोनेशिया में। वाइट वाटर राफ्टिंग फेस्टिवल ये चनाब रिवर जम्मू कश्मीर में। Third edition of national tribal dance festival ये रायपुर छत्तीसगढ़ में हुआ। गंगा उत्सव 2022 ये एक रिवर फेस्टिवल है जो कि 4 नवंबर 2022 में ऑर्गेनाइज किया गया था बाय जल शक्ति मिनिस्ट्री, कहाँ पर? नई दिल्ली में। अगला है राइजिंग सन वाटर फेस्ट, ये मेघालय में हुआ, उमियाम लेक में। पुष्कर कैमल फेयर या फिर कार्तिक मेला इसे कहते हैं, ये राजस्थान में ऑर्गेनाइज हुआ। पाँच सौ तिरपनवा प्रकाश पर्व ऑफ श्री गुरु नानक देव ये सेलिब्रेट किया गया। और गुरु नानक जो थे फर्स्ट सिख गुरु थे, इनका जन्म हुआ था 1469 में तालवंडी में। Seventh edition of Amur falcon festival, Amur falcon Manipur में हुआ ये। इंटरनेशनल गीता महोत्सव हरियाणा में ऑर्गेनाइज किया गया। सारस आजीविका मेला 2022 ये इनॉग्रेट किया गया by rural development minister Giriraj Singh के द्वारा और नई दिल्ली में। संगाई फेस्टिवल मणिपुर का है। कदल इकाई परिशे ग्राउंडनट फेस्टिवल है ये कर्नाटका का।
नेक्स्ट है Karthigai festival, festival of lights के नाम से इसे जानते हैं, तमिलनाडु का ये फेस्टिवल है। Eighth India international science festival 2022 ये भोपाल में सेलिब्रेट किया गया। First ever, first ever tribal winter festival ये बांदीपोरा जम्मू कश्मीर में हुआ। Tenth edition of north east festival Jawaharlal Nehru stadium New Delhi में नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल हुआ। ऑप्शन में आपको नॉर्थ ईस्ट के नाम दे सकते हैं राज्यों के। नेक्स्ट देखते हैं रथ सप्तमी फेस्टिवल, ये फेस्टिवल है सन गॉड लॉर्ड श्री सूर्य नारायण स्वामी का, जो कि आंध्र प्रदेश में सेलिब्रेट किया गया। बिजली उत्सव वाराणसी उत्तर प्रदेश में। Fourth edition of Shirui lily festival Manipur में। कचाई लेमन फेस्टिवल मणिपुर में। डोल उत्सव या फिर डोल जात्रा ये है वेस्ट बंगाल का। नेक्स्ट है आ, मकर विलक्कू फेस्टिवल, ये केरला का है और सबरीमाला टेम्पल में ये ऑर्गेनाइज किया जाता है। छापर मेला ये लुधियाना पंजाब का है। इको रिट्रीट फेस्टिवल ओडिशा में। नव कलवेरा फेस्टिवल जो है जगन्नाथ टेम्पल ओडिशा में होता है। पुष्कर मेला इंडिया का लार्जेस्ट कैमल फेयर है ये और राजस्थान में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। अब यहाँ देखिए न्यू ईयर के कुछ फेस्टिवल हैं जो उन उन राज्यों में न्यू ईयर के रूप में सेलिब्रेट किए जाते हैं कि नया साल अब शुरू होने वाला है उस ओकेजन पर, और सभी राज्यों में अलग अलग नाम से इसको जानते हैं। तो उगाड़ी जो है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटका, यहाँ का न्यू ईयर के रूप में इसको मनाते हैं। और न्यू ईयर मतलब एक जनवरी नहीं, क्योंकि हिंदू कैलेंडर में लिखते हैं तो फिर अलग अलग जो हार्वेस्टिंग सीजन होते हैं ना उसके अनुसार ये देखा जाता है कि न्यू ईयर कब होगा। तो नेक्स्ट है गुड़ी पड़वा, ये महाराष्ट्र गोवा का है, यहाँ का न्यू ईयर फेस्टिवल है। वरुषा पिरप्पू या फिर पुथांडू, ये तमिलनाडु का न्यू ईयर फेस्टिवल है। फिर उसके बाद है पहेला बैसाख, ये वेस्ट वेस्ट बंगाल का है। नवरेह जम्मू कश्मीर का है। पना संक्रांति ये ओडिशा का है। विशु जो है ये भी न्यू ईयर फेस्टिवल है, मलयाली न्यू ईयर है ये केरला का। और बेस्तु वरस ये गुजराती न्यू ईयर है। नेक्स्ट आ जाते हैं, नेक्स्ट है संगकेन फेस्टिवल, ये अरुणाचल प्रदेश में और असम के कुछ पार्ट्स में सेलिब्रेट किया जाता है। First ever Aharbal festival Jammu Kashmir में सेलिब्रेट किया गया to promote tourism. Losoong festival जो है ये भी न्यू ईयर फेस्टिवल है, कहाँ का? सिक्किम का, और भूटिया ट्राइब के द्वारा ये सेलिब्रेट किया जाता है। कंचोत फेस्टिवल ये सिंबल है एंशियंट नाग कल्चर का और जम्मू कश्मीर में इसे सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Sarhul festival has been celebrated in which state? Sarhul festival कहाँ का है? तो ये है झारखंड का, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट होगा। और ये सेलिब्रेट किया जाता है बाय मुंडा हो उरांव ट्राइब्स के द्वारा, मुंडा हो और उरांव जनजाति के द्वारा। पैंतीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? Thirty fifth Surajkund international crafts मेला, ये जो है हरियाणा में इसका ऑर्गेनाइजेशन इसका किया गया, ऑर्गेनाइज किया गया पैंतीसवां सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट्स मेला हरियाणा के फरीदाबाद में इसे ऑर्गेनाइज किया गया। थीम स्टेट इसमें था जम्मू कश्मीर, और जम्मू कश्मीर पार्टनर स्टेट भी था। पार्टनर कंट्री कौन था? उज्बेकिस्तान था।
Chithirai festival is celebrated in which state? ये फेस्टिवल तमिलनाडु का है और मीनाक्षी कल्याणम के नाम से भी इसे जानते हैं। मीनाक्षी टेम्पल जो मदुरई में है वहाँ पर इसको सेलिब्रेट किया जाता है। और जो चिथिराई है ना, क्या है, अप्रैल महीने को बोलते हैं, तमिल तमिल मंथ होता है ये, ठीक है। इस दिन इस महीने में सेलिब्रेट किया जाता है। अदर इंपॉर्टेंट फेस्टिवल देखें तो फ्लोट फेस्टिवल, ये भी मदुरई तमिलनाडु का है। चैरियट फेस्टिवल या फिर रथ फेस्टिवल, ये सुचिंद्रम थनुमलियन टेम्पल में इसको सेलिब्रेट करते हैं। President Ramnath Kovind inaugurated Madhavpur Ghed fair in which state? तो ये जो है गुजरात में है माधवपुर, यहीं पर ये हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है। एंड इसमें क्या सेलिब्रेट करते हैं? The sacred union of Lord Krishna and Rukmini. Gangaur festival is celebrated in which state? Gangaur जो है गुजरात, एमपी और राजस्थान, इन तीनों ही राज्यों में सेलिब्रेट किया जाता है। और इसके अलावा वेस्ट बंगाल के भी कुछ पार्ट्स में ये होता है। मेनली राजस्थान का ये फेस्टिवल है। इसमें अनमैरिड वुमेन ये पूजा करती हैं गॉडेस गौरी या फिर पार्वती की। Ganga Sagar Mela is celebrated in which of the following state? Ganga Sagar Mela ये वेस्ट बंगाल का है और गंगा सागर आइलैंड जो है वेस्ट बंगाल में, यहाँ पर इसे सेलिब्रेट किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है during Makar Sankranti every year. Navroz festival is also known by which of the following name? Navroz festival जो है इसे पर्शियन न्यू ईयर के नाम से भी जानते हैं और या फिर ईरानियन न्यू ईयर के नाम से भी जानते हैं। हर साल अराउंड ट्वेंटी फर्स्ट मार्च ये मनाया जाता है। Where did PM Modi inaugurated eleventh Khel Mahakumbh? Eleventh Khel Mahakumbh इसका उद्घाटन अहमदाबाद में किया गया। इलेवेंथ एडिशन था खेल महाकुंभ का, started at Sardar Patel stadium Ahmedabad. Kumbh Mela 2021 held in which state? तो ये कहाँ पर हुआ था कुंभ मेला 2021 का? उत्तराखंड में। कुंभ मेला जो है चार डिफरेंट लोकेशन पर होता है। प्रयागराज में जो कि संगम है गंगा यमुना सरस्वती का, उज्जैन में शिप्रा नदी के किनारे, हरिद्वार में गंगा नदी के किनारे और नासिक में गोदावरी नदी के किनारे। तो ये चार लोकेशन है कुंभ मेला की। Where is Tansen Sangeet Samaroh celebrated every year? Tansen Sangeet Samaroh हर साल ग्वालियर मध्य प्रदेश में होता है। Ashadhi Bij festival is observed in which state? Ashadhi Bij mahotsav ये होता है गुजरात में। Where has Kala Ghoda arts festival celebrated? ये फेस्टिवल मुंबई में सेलिब्रेट किया जाता है। Attukal Pongala religious festival celebrated in which state? तो ये जो है केरला में सेलिब्रेट किया जाता है। Kalrav bird festival has has been celebrated in which state? ये जो है बिहार का फेस्टिवल है कलरव बर्ड फेस्टिवल। और जो पहला कलरव बर्ड फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया था ये Nagi Nakti bird sanctuary Jamui district में है जो बिहार के, यहाँ पर सेलिब्रेट हुआ था। अब now last में ये क्वेश्चन है आपके लिए, carnival festival is celebrated in which among the following state? Carnival mahotsav किस में मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं गुजरात, गोवा, मणिपुर या फिर तमिलनाडु। तो इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और इसी के साथ हमारी आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। I hope आपको पसंद आई हो।
मिलते हैं नेक्स्ट किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching the video. जय हिंद।